नमस्कार, मैं मोहित कुमार लाल, सहायक प्राध्यापक, इतिहास विभाग, SS memorial college, Kanke road, Ranchi. आज सेमेस्टर तीन के बच्चों को उनके कोर्स सिक्स से एक महत्वपूर्ण अध्याय के विषय में बताऊंगा। यह चैप्टर है हेनरी सप्तम। वस्तुतः आधुनिक युग का प्रारंभ होने के साथ साथ यूरोप में व्यापक परिवर्तन हुए। बौद्धिक क्षेत्र में पुनर्जागरण, धार्मिक क्षेत्र में धर्म सुधार आंदोलन, आर्थिक क्षेत्र में पूंजीवाद और वाणिज्यवाद। इसी प्रकार राजनीतिक क्षेत्र में जो सबसे बड़ा परिवर्तन हुआ उसे कहते हैं राष्ट्रीय राज्यों का उदय और इसके साथ साथ निरंकुश राजतंत्र की स्थापना। यह प्रक्रिया चौदहवीं शताब्दी से लेकर सोलहवीं शताब्दी के मध्य यूरोप में जारी रही। इसके अनेक प्रभाव देखे जा सकते हैं। इंग्लैंड में इसका नेतृत्व किया हेनरी सप्तम ने चौदह सौ पचासी से पंद्रह सौ नौ। वस्तुतः यह जानना आवश्यक है कि निरंकुश राजतंत्र की अवधारणा को किन तत्वों ने आगे बढ़ाया। इसमें सबसे बड़ा योगदान था पुनर्जागरण का। पुनर्जागरण ने हमारी बौद्धिक प्रतिभा को बढ़ाया। इसके साथ साथ सामंतवाद का पतन प्रारंभ हुआ। सामंतवाद के पतन के बाद जो नई राजनीतिक व्यवस्था हुई वह राजाओं के व्यक्तित्व के चारों ओर और ही केंद्रित रही। राजाओं ने ही सामंतों को उनके पतन तक पहुंचाया, क्योंकि दोनों ही राजनीतिक सत्ता के दावेदार थे। सामंतों के पतन का अनेक कारण था। इस कारण, इन कारणों में प्रमुख कारण राजा और व्यापारियों का आपसी सहयोग था। दूसरा महत्वपूर्ण कारण था मध्यम वर्ग का उदय। मध्यम वर्ग में व्यापारी और बुद्धिजीवी आते थे। व्यापारियों को सामंती चुंगियों से खतरा था, अतः उन्होंने राजा का साथ दिया। राजा का साथ देने से उपनिवेश का विकास हुआ, जिससे व्यापार बढ़ा। इसी प्रकार प्रबुद्ध वर्ग ने राष्ट्रीयता की भावना को बढ़ाया और राजा का समर्थन किया। नए आविष्कारों से भी राजा की शक्ति बढ़ी। ये आविष्कार थे तोपखाना, बारूद, छापाखाना इत्यादि। इन सब से राजा की शक्ति में वृद्धि हुई। धर्म सुधार आंदोलन ने भी राजा की शक्ति को बढ़ाया, क्योंकि मध्यकाल में पोप का यह दावा था कि वह राजा का प्रतिनिधि, वह भगवान का प्रतिनिधि है और राजा उसके अधीन है। वह राजाओं को आदेश देता था, किंतु धर्म सुधार आंदोलन के कारण पोप की शक्ति कम हो गई।
चर्च में फैले भ्रष्टाचार ने धर्म सुधार आंदोलन को प्रेरित किया, जिससे राजाओं ने भी समर्थन किया। चर्च पर राजा का नियंत्रण हो गया, इससे भी राजाओं की शक्ति में वृद्धि हुई। यह प्रक्रिया सबसे पहले स्पेन में प्रारंभ हुई थी, वहाँ से यह प्रक्रिया इंग्लैंड में आई। आज हम जिस विषय पर विचार कर रहे हैं वह इंग्लैंड से ही संबंधित है। यहाँ हेनरी सप्तम का काल राजतंत्र के विकास का काल है। वस्तुतः तेरह सौ सैंतीस से चौदह सौ तिरपन तक इंग्लैंड और फ्रांस के बीच सप्तवर्षीय युद्ध चला। प्रारंभ में इंग्लैंड काफ़ी सफल हुआ, किंतु धीरे-धीरे परिस्थितियां बदली और फ्रांस ने सभी विजित प्रदेशों पर पुनः कब्जा कर लिया। केवल केले पर इंग्लैंड का अधिकार कायम रहा। चौदह सौ तिरपन में यह युद्ध समाप्त हुआ, किंतु दो वर्ष बाद ही इंग्लैंड में सामंतों के मध्य गुलाबों का युद्ध प्रारंभ हो गया। यह युद्ध तीस वर्षों तक चला। इसमें यार्कशायर और लंकाशायर के सामंतों के नेतृत्व में युद्ध चल रहा था। यार्कशायर का प्रतीक था व्हाइट गुलाब और लंकाशायर का प्रतीक था रेड गुलाब। इसी कारण इसे गुलाबों का युद्ध कहते हैं। चौदह सौ पचासी में लंकाशायर के नेता हेनरी ट्यूटर ट्यूडर ने यार्कशायर के नेता रिचर्ड तृतीय को पराजित कर देश पर अधिकार कर लिया। इस प्रकार गुलाबों का युद्ध समाप्त हो गया। हेनरी सप्तम चाहता था कि देश में राजतंत्र का विकास किया जाए। हेनरी ने एलिजाबेथ से विवाह कर ट्यूडर वंश की स्थापना की। इससे, इस वैवाहिक संबंध से उसकी स्थिति मजबूत हुई, किंतु राह आसान नहीं थी। हेनरी सप्तम के सामने अनेक समस्याएं थी। इस समय इंग्लैंड की स्थिति अत्यंत दयनीय थी। सामंती अत्याचार से किसान पीड़ित था। देश में लुटेरों का बोलबाला था। लोग शाम होते ही घर में कैद हो जाते थे। वेनिस के राजदूत ने कहा है कि जितने लुटेरे इंग्लैंड में हैं उतने पूरे रूप में आज कहीं नहीं हैं। किंतु इन समस्याओं का समाधान करना हेनरी सप्तम की प्रमुख प्रमुख प्राथमिकता थी। उसने एक एक कर सारी समस्याओं का समाधान किया। सर्वप्रथम उसके विरुद्ध चार विद्रोह हुए। इन विद्रोहों का उसने दमन किया। इन विद्रोहों का नेतृत्व पहले लैम्बार्ड सेनिगल ने किया चौदह सौ सत्तासी, जिसे उसने पराजित कर दिया। इसी प्रकार चौदह सौ बानवे में पार्किन वार वारवेग ने विद्रोह किया। उसके बाद लॉर्ड लावेल और अंत में कोनिस कोनिस के किसानों ने विद्रोह किया। इन सब का दमन कर हेनरी ने देश में शांति और सुव्यवस्था कायम की। इसके बाद उसने सामंतों का पतन प्रारंभ किया। सामंतों के पतन के कारण उसने किसानों और आम नागरिकों से सीधा संवाद किया, जिससे सामंतों की शक्ति धीरे-धीरे कमजोर पड़ने लगी। उसने देश में पुलिस व्यवस्था स्थापित की, जिससे अराजकता को दूर किया जा सके। राष्ट्रीयता की भावना का विकास करने के उद्देश्य से उसने शैक्षणिक सुधार किए। देश भर में स्कूल और College खोले गए। इसके साथ-साथ उसने न्याय को सुनिश्चित करने के लिए न्यायाधीशों की नियुक्ति की। सारे देश में न्यायाधीशों का, का की पोस्टिंग की गई, जिससे तीव्र न्याय हो सके। सामंतों के न्याय को, को रोकने के लिए उसने कोर्ट ऑफ स्टार्स की स्थापना की, जहां सामंती उत्पातियों को सजा दी जाती थी। इसके साथ-साथ उसने वर्दी और अधीनस्थ सैनिक रोकथाम अधिनियम पारित किया। इस अधिनियम के अनुसार यह तय हुआ कि कोई भी सामंत निजी सैनिक नहीं रख सकता और न ही उसे वर्दी पहना सकता। जिन सामंतों ने इस अधिनियम का विरोध किया उसका दमन किया गया, उनको न्यायालय में लाकर कठोर दंड दिए गए। इसी प्रकार सामंतों पर नियंत्रण करने के लिए उसने मंत्रियों को नियुक्त किया। इसी समय उसने प्रिवी काउंसिल में सामंतों के स्थान पर आम जन और चर्च के प्रतिनिधियों को भी नियुक्त किया, जिससे सामंतों की स्थिति कमजोर पड़ जाए। उसने बारूद के व्यापार पर राजकीय नियंत्रण स्थापित किया। गन पाउडर और तोपखाने से सामंतों के किले ढह गए। मध्यम वर्ग को भी उसने प्रोत्साहित किया। वाणिज्य व्यापार को समर्थन देकर उसने मध्यम वर्ग को अपनी ओर मिला लिया। इस प्रकार हेनरी के काल में सभी वर्गों को संतुष्ट करने का प्रयास किया गया। सामंतों का पतन कर और मध्यम वर्ग को प्रोत्साहित कर उसने देश में राष्ट्रीयता की भावना को विकसित करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया। इसके बाद उसकी दूसरी सबसे बड़ी समस्या यह थी कि देश में राजा के पास धन होना चाहिए। धन के बिना शासन असंभव होता है। हेनरी ट्यूडर के काल में संसद द्वारा कुछ कर लगाए जाते थे, जिसका लाभ राजा को मिलता था, किंतु यह शासन चलाने के लिए पर्याप्त नहीं था। अतः हेनरी ने इस क्षेत्र में भी कई कार्य किए। उसने सर्वप्रथम यह नियम बनाया कि आर्थिक दंड दिए जाएं। उसने मृत्यु दंड को कम कर लोगों को आर्थिक दंड देने का प्रावधान किया, जिससे राज्य की स्थिति में सुधार हो। उसके पास जो निजी भूमि थी उसमें उसने कर को बढ़ा दिया, जिससे बावन हजार रुपया पाउंड्स की अपेक्षा एक लाख बयालीस हजार पाउंड वार्षिक आय हो गई। उसने बहुत सारे पदों को बेचकर भी धन कमाया। इसके साथ साथ राजा ने निजी व्यापार प्रारंभ किया, विशेषकर टीना और टीना और बारूद का व्यापार हेनरी ने प्रारंभ किया। इसके साथ साथ उसने और कई कार्य किए, जैसे उसने विदेशियों से संबंध स्थापित कर देश में युद्ध को कम किया, आंतरिक विद्रोहों का दमन कर देश में आंतरिक शांति लाई, जिससे राज्य का खर्चा बढ़ा। एडीपोलिस से की संधि से उसने चौदह सौ बानवे में फ्रांस से काफ़ी पैसा क्षतिपूर्ति के रूप में प्राप्त किया, इससे भी उसकी आय बढ़ी। इसके साथ साथ उसने सामंतों की संपत्ति जब्त कर ली। जो सामंत गुलाबों के युद्ध में मारे गए थे उनकी संपत्ति उसने जब्त कर ली। इसके लिए उसने संसद से एक अधिनियम पारित कराया, इससे भी उसे काफ़ी लाभ हुआ। इन उपायों द्वारा उसने अपनी आय को काफ़ी बढ़ा दिया। इस सबसे देश में उसकी स्थिति काफ़ी मजबूत हो गई। चौदह पंद्रह सौ नौ में जब उसकी मृत्यु हुई तब उसने अपने उत्तराधिकारी हेनरी अष्टम के लिए 18 लाख पाउंड की राशि छोड़ी थी। उपयुक्त कार्यों द्वारा हेनरी ने इंग्लैंड में ट्यूडर वंश को स्थापित किया और उसे ने एक राजतंत्र की स्थापना की जो निरंकुश था और इससे इंग्लैंड में राष्ट्रीयता का विकास हुआ, सामंतवाद का पतन हुआ। आधुनिक इंग्लैंड का प्रारंभ हेनरी सप्तम के काल में ही हुआ। वह पहला राजा था जिसने सामंतों को नियंत्रित कर देश में नवजागरण लाया और इसके बाद ही इंग्लैंड के उत्कर्ष की कहानी प्रारंभ होती है। धन्यवाद।